हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. इस करंट अफेयर्स वीडियो में बहुत सारे टॉपिक है, तो सबसे पहले क्वेश्चंस देखते हैं क्या क्या है जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो खारे पानी से रोशन होने वाली भारत की पहली लालटेन का नाम बताएं जिसे केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया है। खारे पानी से, समुद्र के पानी से ये रोशन होती है। फीफा ने अगस्त 2022 में इसी महीने ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन को सस्पेंड कर दिया है। आखिर क्यों किया है ऐसा? फीफा ने भारत से किस वर्ल्ड कप की मेज़बानी को छीन लिया? वर्ल्ड कप होने वाला था एक, तो उसे छीन लिया है। कौन सा वर्ल्ड कप था और क्यों आखिर ऐसा किया गया है? भारत ने किस पड़ोसी देश की नौसेना को डोर्नियर विमान सौंपा है, जो निगरानी विमान है नौसेना के लिए? भारतीय सेना को अगस्त 2022 में कौन से डिफेंस सिस्टम प्राप्त हुए हैं? F Insas क्या है जिसे आर्मी के जवानों को सौंपा गया है और एक क्रांतिकारी कदम माना जा रहा है सेना के लिए? रक्षा मंत्री ने योद्धा वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण किया, तो किस जगह पर यह स्थापित किया गया है? ये प्रतिमा स्थापित की गई। इंपॉर्टेंट टॉपिक है और भी क्वेश्चन है, सब पर चर्चा करेंगे। और दोस्तों शेयर जरूर कर दीजिए इस वीडियो को, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कर लेना, ओके। और हाँ, आ, हम लोग डेली जब भी एग्जामिनेशन हो रहे हैं रेलवे ग्रुप डी के, उन सब के रिव्यू ला रहे हैं आपको लाइव सेंटर से, एग्जामिनेशन सेंटर से। तो अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखना, और एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और हम लोग जो करंट अफेयर्स बता रहे हैं ना, वो सब बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं 2022 के, 2021 के भी, ओके। देखना ज़रूर। मंडे को अगला एग्ज़ाम है, तो मंडे को भी फिर रिव्यू आपको मिलेगा। अभी दो दिन, दो तीन दिन एग्जामिनेशन नहीं है, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। खारे पानी से जलने वाली देश की पहली लालटेन या पहले लालटेन का नाम बताएं जिसका अनावरण या लॉन्चिंग केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किया है। आंसर होगा रोशनी। इसका नाम रोशनी रखा गया और न्यूज़ भी आप देख रहे हैं, Jitendra Singh launch India's first saline water LED lamp Roshni, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात, ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है और इस लालटेन में एलईडी बल्ब जलने के लिए समुद्र के पानी का उपयोग किया जाता है, ओके। ये जितेंद्र सिंह हैं और इनके हाथ में ये रहे लालटेन, ठीक है। और ये जो है वो सेलाइन वाटर यानी खारे पानी से ये जलता, कैसे चलता है तो खास तरह का डिज़ाइन किया गया है। इलेक्ट्रोड के बीच में इलेक्ट्रोलाइट होते हैं जिससे इलेक्ट्रिक चार्ज होता है, तो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में समुद्र के पानी का उपयोग किया जाता है और अलग तरह की ये तकनीक है। क्या फ़ायदा होगा इससे? इससे भारत की जो साढ़े सात हज़ार किलोमीटर की तटीय रेखा है, समुद्री रेखा है, तो वहाँ से सटे हुए जो इलाके हैं वहाँ पर मछुआरा समुदाय, उन्हें ये लालटेन जो है वो बहुत, या लैंप कहें, वो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। और इसे दूर दराज के क्षेत्रों में भी उपयोग किया जा सकता है, जहाँ पर समुद्र का पानी उपलब्ध नहीं है वहाँ भी किया जा सकता है, क्योंकि खारे पानी में यानी साफ पानी में अगर हम नमक मिला दें, सामान्य नमक, तो वो खारा पानी हो जाता है और उससे भी ये लालटेन रोशन किया जा सकता है। ठीक है, तो जितेंद्र सिंह ने ये लॉन्च किया है। और किस मिनिस्ट्री की ओर से ये तैयार किया गया है, किसने तैयार किया है, तो अर्थ साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी जो मिनिस्ट्री है उसकी ओर से ये लालटेन को तैयार करवाया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। फीफा ने अगस्त 2022 में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन यानी AIFF को सस्पेंड कर दिया, तो क्यों, आखिर क्या वजह है सस्पेंड कर देने की? मतलब सस्पेंड करने का मतलब ये हुआ कि भारत में ना कोई खेल हो पाएगा, मतलब ये जो एसोसिएशन है वो ना तो इंडिया में कोई गेम करा पाएगा, ना ही इंडिया की फुटबॉल जो टीम है वो इंटरनेशनल किसी भी गेम्स में पार्टिसिपेट कर पाएगी, जो फुटबॉल की टीम है वो। तो इसका आंसर है थर्ड पार्टी का दखल। तो न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू में, और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये डिबेट का इशू बन गया है स्पोर्ट्स से रिलेटेड। ठीक है, क्या हुआ? हुआ ये कि दिसंबर 2020 से दो साल पहले की बात हो रही है, उस वक्त चुनाव होना था ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का, लेकिन चुनाव नहीं हो पाया और लगातार प्रफुल्ल पटेल जो है वो उसके अध्यक्ष पद पर बने हुए थे। तो मामला सुप्रीम कोर्ट गया, सुप्रीम कोर्ट ने प्रफुल्ल पटेल को अध्यक्ष पद से हटा दिया, फेडरेशन के अध्यक्ष पद से। ओके, और फेडरेशन के संचालन के लिए सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज ए आर दवे की अध्यक्षता में तीन सदस्यों की प्रशासनिक एक कमेटी का गठन कर दिया और कहा कि वही जो है वो फेडरेशन को चलाएगा तब तक जब तक कि चुनाव वगैरह नहीं हो जाता है। और फीफा का ये मानना है कि कभी भी जो सदस्य इकाई है उसमें कोई थर्ड पार्टी हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जिन लोगों को वहाँ कमेटी में डाला, डाला गया, जो चेयरमैन भी बनाया गया, वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड नहीं थे। तो इसी वजह से फीफा ने सस्पेंड कर दिया। हालांकि मामला फिर सुप्रीम कोर्ट गया, फिर सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट से कहा है कि आप ये बात करिए और इस मामले को सेटल करने की कोशिश कीजिए कि फीफा का एक तो चुनाव हो जाए, फीफा के जो ये जो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है इसका चुनाव हो जाए और ये फीफा की ओर से जो सस्पेंशन है जिसकी वजह से खिलाड़ी को नुकसान झेलना पड़ेगा, देश को नुकसान झेलना पड़ेगा, वो ना हो।
ठीक है, इंपॉर्टेंट बात यह है। अब चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन लेते हैं। फीफा ने भारत से किस वर्ल्ड कप की मेजबानी छीन ली है? वजह वही थर्ड पार्टी जो मैंने इससे पहले वाले क्वेश्चन में बताया। तो आंसर होगा FIFA under 17 women's world cup. ठीक है, अब ये इंडिया में होने वाला था अलग-अलग शहरों में, तो फीफा ने अभी हाल ही में कहा कि हम ये भी मेज़बानी जो इंडिया को दी गई थी उसको हम वापस लेते हैं। अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप ये होना था अक्टूबर में, 11 से 30 अक्टूबर को, तो उसको रद्द कर दिया है फीफा ने। बहुत बड़ा फैसला है खेल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे और एग्जामिनेशन के भी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत ने अगस्त 2022 में किस पड़ोस देश को, पड़ोस देश की नौसेना को डोर्नियर 228 समुद्री निगरानी विमान सौंपा है? आंसर होगा श्रीलंका। श्रीलंका को ये सौंपा गया। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू में, ये डोर्नियर विमान है जो कि भारत में निर्मित है। तो एक समारोह हुआ और उसी के दौरान ये विमान सौंपा गया है। और इस इवेंट में श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, ये आप देख रहे हैं यहाँ पर है डोर्नियर विमान जो निगरानी विमान है। क्या करता है आगे और बताते हैं हम। तो ये सौंपा गया, रानिल विक्रमसिंघे भी वहाँ पर मौजूद थे और भारतीय नौसेना के यानी इंडियन नेवी के जो डिप्टी चीफ हैं vice admiral S N Ghormade, तो वो भी वहाँ मौजूद थे। भारतीय जो हाई कमिश्नर है गोपाल बागले, वो भी मौजूद थे। तो कोलंबो में श्रीलंकाई नौसेना को ये सौंपा गया। ठीक है, और श्रीलंका ने भारत से रिक्वेस्ट किया था कुछ साल पहले कि दो डोर्नियर विमान उसको मिल जाए ताकि वो निगरानी कर सके समुद्री सीमाओं की। वहाँ पर उसमें बहुत सारे इक्विपमेंट ऐसे होते हैं जिससे निगरानी आसान हो जाती है और कोई भी अगर दूसरे देश का जहाज़ है या नौसेना के ही जहाज़ हैं, उन सबको ट्रेस करना बहुत आसान होता है उसके ज़रिए। ओके, तो 2018 में ही श्रीलंका ने कहा था कि हमें दो डोर्नियर 228 जो एयरक्राफ्ट है वो चाहिए। तो इंडिया ने डिमांड को मान लिया और फिर उसके निर्माण में वक्त लगा और अब अगस्त 2022 में पहला विमान यानी पहला एयरक्राफ्ट उसे सौंप दिया गया है और जल्द ही दो वर्ष के अंदर ही दूसरा जो एयरक्राफ्ट है वो भी सौंप दिया जाएगा। ओके, इससे क्या फ़ायदा होगा इंडिया और श्रीलंका को? एक तो द्विपक्षीय जो डिफेंस साझेदारी है वो बेहतर हो पाएगा और ये विमान श्रीलंका को बड़े पैमाने पर हिंद महासागर में सुरक्षा देने का काम करेगा। ठीक है, डोर्नियर किसने बनाया है? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड यानी एच ए एल, इंडिया की जो कंपनी है उसने इस विमान को बनाया है और ये जर्मनी से टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की गई थी, वहाँ से ली गई थी और उसी के टेक्नोलॉजी की वजह से इंडिया ने ये बनाया है। सत्रह सीटर ये विमान है और दिन और रात कभी भी चलाया जा सकता है। नॉन प्रेशराइज्ड ये प्लेन है। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात यह है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय सेना को अगस्त 2022 में कौन से हथियार और डिफेंस सिस्टम प्राप्त हुए हैं? आंसर होगा उपरोक्त सभी, F Insas, निपुण माइंस और L C A landing craft assault. ये तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों के बारे में मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले ये न्यूज़ देख लीजिए, इंपॉर्टेंस इसका, ओके, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 16 अगस्त को सेना को ये हथियार दिए हैं, निपुण माइंस, एलएसी और F Insas सिस्टम। ठीक है, तो एक तो मैं आपको बताऊं कि ये जो दोनों है, ये दोनों हथियार हैं और ये एक सिस्टम है। और सिस्टम क्या है वो, ये जो आ, सोल्जर यहाँ पर खड़ा है रक्षा मंत्री और सेना अध्यक्ष के बीच में, उन्होंने उसने इस सोल्जर ने वो F Insas का जो पूरा सिस्टम है उसे पहना हुआ है। और ख़ास बात है कि इसे इंडिया में ही बनाया गया है। F Insas का मतलब क्या होता है? F Insas का मतलब होता है future infantry system as a soldier, मतलब कि भविष्य में सैनिक ही हथियार की तरह काम करे, मतलब सैनिक ही हथियार हो जाए, ऐसा उसको तैयार किया गया, ऐसा इक्विपमेंट, सामान ये सब दिए गए हैं कि वो भविष्य में एक हथियार के तौर पर ही काम करेगा पूरा। ये इसमें आधुनिक हथियार है, इक्विपमेंट है और वजन भी इसका कम है। सभी तरह के मौसम, इलाके, मैदान, पहाड़, रेगिस्तान, हर जगह इसको यूज़ किया जा सकता है। और ये आधुनिकीकरण का एक प्रोग्राम था F Insas, और उद्देश्य यही है कि एक सैनिक ऑपरेशन क्षमता, जब एक सैनिक लड़ाई के दौरान जाए तो उसके ऑपरेशनल क्षमता बेहतर हो और उसे नुकसान कम से कम पहुंचे। तो इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कि ए के सैंतालीस की बुलेट से सैनिक की रक्षा हो सकेगी, ऐसा बुलेट प्रूफ सिस्टम है, नाइट विजन डिवाइस है, हैंड फ्री बेहतर कम्युनिकेशन सिस्टम है, A K two zero three rifle है, ए के फोर्टी सेवन से भी बेहतर है और रेंज काफ़ी दूर तक है, काफ़ी ज़्यादा राउंड उसमें चलाया जा सकता है। ओके, और होलोग्राफिक विजन है, मतलब कि बहुत दूर तक हम देख सकते हैं अगर इस इक्विपमेंट को, पूरे सिस्टम को पहन लिया जाए तो। एल्गो कोहनी की सुरक्षा, नी पैड की सुरक्षा और भी बहुत सारे इक्विपमेंट इसमें है कि एक सैनिक जो है ना वो बिल्कुल हथियार ही बन जाता है लड़ाई के मैदान में। ओके, इसके अलावा क्या है, इसके अलावा लैंडिंग क्राफ्ट असॉल्ट भी दिया गया है सेना को, खास तौर पर कहाँ के लिए, तो जो पैंगोंग से लेक है वहाँ पर ये इस्तेमाल हो सकेगा। और ख़ास बात ये है कि ये नाव की तरह इस्तेमाल हो पाएगा। और इसे बनाया है गोवा के, गोवा में जो स्थित है शिपयार्ड, एक्वेरिस शिपयार्ड लिमिटेड, उसी ने इसे बनाया है। ओके, इसे बेहतर ऑपरेशनल क्षमता बेहतर हो जाती है और आसानी से, जैसे पैंगोंग से लेक है तो वहाँ दूर जाना है, निगरानी करनी है, तो वो एक आसान हो जाती है इसके ज़रिए। ओके, इसके अलावा क्या है, निपुण माइंस है। ये है माइंस, निपुण माइंस। माइंस का मतलब क्या हुआ, माइंस ज़मीन पर बिछाया जाता है ताकि जो अगर दुश्मन आ रहा है या फिर उसके जो टैंक आ रहे हैं या उसके कोई साजो सामान आ रहे हैं तो वो रास्ते में ही ध्वस्त हो जाए। तो इसे भी स्वदेशी तौर पर निर्माण किया गया है और बहुत छोटा सा है। इसे डीआरडीओ ने डेवलप किया है और इसका नाम है soft target blast munition. Okay, ये घुसपैठ और दुश्मन की पैदल सेना इन सब के खिलाफ काम करता है, इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा भी कई और चीज़ें दी गई हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं। सेना को टी नाइन्टी टैंक के लिए थर्मल इमेजिंग साइट वगैरह वगैरह ये सब भी सौंपा गया। तो इम्पॉर्टेंट बात है कि ये सब चीज़ें जो मैंने बताई आपको। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं कि अब तक का total current affairs PDF available हो चुका है आप सबके लिए। दो तरह के PDF हैं, जनवरी से लेकर जुलाई तक के और 2021 के भी। दो तरह के PDF है, एक है एमसीक्यू विद पूरा नोट्स डिटेल में, ताकि आप अगर कोई विशेष एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, बीपीएससी का एग्जामिनेशन होने वाला है, उन सब की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की, तो उसके लिए। और एक है उसी में वन लाइनर, यानी question answer question answer question answer. अगर कोई तुरंत एग्जामिनेशन देना है कल होके, जैसे रेलवे का एग्जाम देना है तो फटाफट पढ़ना है, तो उसके लिए तो दो तरह के PDF है, आप ले सकते हैं। और इसके लिए आपको लेना होगा वन ईयर का मेंबरशिप। और हज़ारों हज़ारों स्टूडेंट्स ने ये मेंबरशिप लिया है, आपने नहीं लिया तो देख लेना, एक साल तक आपको इसके थ्रू मिलता है करंट अफेयर्स का PDF, weekly, monthly, every month update के साथ, हाफ ईयरली, ईयरली, इस तरह के PDF आपको मिल जाते हैं, एक्सेस हो जाता है ऐप पर। Sarkari Job News का ऐप है, गूगल प्ले पे डाउनलोड कर लीजिएगा। मेंबरशिप के साथ आप वो लगातार अपडेट ले सकते हैं डेली भी। वीकली मॉक टेस्ट होता है करंट अफेयर्स का एवरी संडे को, इस संडे को भी आयोजित हुआ है। Okay, exam based monthly test series आयोजित किया जाता है, जिसमें तमाम अलग-अलग एग्जामिनेशन के सभी तरह के सवाल होते हैं और बुक्स पर डिस्काउंट मिल जाता है और फ्री शिपिंग भी होती है। तो डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लेना, आपके एग्जामिनेशन में बहुत काम आएगा। तो क्वेश्चन लेते हैं अगला, पीरियड प्रोडक्ट्स को मुफ्त बनाने वाला या उपलब्ध कराने वाला कौन सा देश ऐसा है, पहला देश कौन सा बन गया है? आंसर होगा स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड का ये न्यूज़ भी देख रहे हैं आप, जो पीरियड प्रोडक्ट्स हैं जो महिलाओं के लिए ख़ास तौर पर और जो पीरियड्स होते हैं उस दौरान जो यूज़ होने वाले प्रोडक्ट हैं वो पूरी तरह से फ्री कर दिया गया है उस देश में। स्कॉटलैंड ने अपने लोगों के लिए ये सब उत्पाद फ्री कर दिए हैं कि वो ले सकते हैं। और 15 अगस्त को एक कानून वहाँ पर प्रभावित, प्रभावी किया गया है। इसके ज़रिए वहाँ पर महिलाओं को ख़ास तौर पर जो मुफ्त प्रोडक्ट्स मिल सकेंगे। तो स्कूल, कॉलेजेज, यूनिवर्सिटी वहाँ पर बाथरूम में पीरियड के प्रोडक्ट उपलब्ध रहेंगे और ये व्यवस्था की गई है स्कॉटलैंड के द्वारा। स्कॉटलैंड की राजधानी क्या है? एडिनबर्ग। ओके, और वहाँ जो चीफ होता है, हेड ऑफ नेशन होता है, उसे फर्स्ट मिनिस्टर कहते हैं। तो फर्स्ट मिनिस्टर ऑफ स्कॉटलैंड कौन है? Nicola Sturgeon. अगला क्वेश्चन लेते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मारवाड़ योद्धा वीर दुर्गादास राठौर की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पर किया? किस जगह पर? आंसर होगा जोधपुर। जोधपुर में स्थापित किया गया है, ये प्रतिमा स्थापित की गई है। न्यूज़ आप देख रहे हैं और ये रहा फोटोग्राफ, राजनाथ सिंह है जो कि अनावरण कर रहे हैं प्रतिमा का। ठीक है, राजस्थान के जोधपुर के सलवा कला गांव में। ओके, 12 फीट ऊंची ये प्रतिमा है वीर दुर्गादास राठौर। उनकी 385वीं जयंती है, तीन सौ पचासीवीं मतलब तीन सौ पचासीवीं जयंती है ये। तो उसी के दौरान ये अनावरण किया गया। अष्ट धातु से बनी है, वजन 1400 किलोग्राम है। वीर दुर्गादास राठौर, उनके बारे में आपको बताऊं मैं, आ, उनका जन्म हुआ था 1638 में, 1638 में, आ, वहीं ग्राम सलवा में। और 17वीं शताब्दी में महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद वीर दुर्गादास राठौर ने अकेले ही मारवाड़ यानी जोधपुर का जो पूरा इलाका है वहाँ पर राठौर वंश के शासन को कायम रखा था और 1707 में मुगलों को जोधपुर से खदेड़ दिया था। उनका निधन हुआ था 22 नवंबर 1718 को उज्जैन में। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अमिताभ चौधरी का निधन हो गया 16 अगस्त 2022 को, तो वो इनमें से किस खेल संस्था से जुड़े थे? आंसर होगा BCCI, board of control for cricket in India. BCCI का फुल फॉर्म यही होता है। क्या होता है फुल फॉर्म बीसीसीआई का? Board of control for cricket in the India. Okay, news देख रहे हैं आप। बीसीसीआई के एक्टिंग सेक्रेटरी रह चुके थे पहले, तो वो उनका निधन हो गया है। झारखंड राज्य क्रिकेट संघ के वो अध्यक्ष भी रह चुके थे, तो उनको हार्ट अटैक हुआ। 58 ईयर के थे, रिटायर्ड आईपीएस अधिकारी थे, झारखंड पुलिस में आईजीपी भी रहे थे वहाँ पर, और झारखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके थे। तो ये रहा फोटोग्राफ इनका। क्रिकेट में काफ़ी कंट्रोल था इनका।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, थोक महंगाई दर जुलाई 2022 में कितनी रही? ये रिपोर्ट अभी हाल ही में आई है अगस्त में। आंसर होगा 13.93%। ठीक है, किसने जारी किया ये रिपोर्ट? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, ministry of commerce and industry, तो उसी ने थोक महंगाई दर का आंकड़ा जारी किया। जो थोक महंगाई दर है उसका आंकड़ा कौन जारी करता है? तो ministry of commerce and industry जारी करता है। और अगर हम बात करेंगे खुदरा महंगाई दर कौन जारी करता है, तो वित्त मंत्रालय की ओर से उसके जो एनएसओ है वो उसके द्वारा ये जारी किया जाता है। ठीक है, तो ये स्थिति रही है इस वक्त। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं कि 14% से कम रहा है। पिछले महीने की बात करेंगे, पिछली बार की रिपोर्ट की, तो थोड़ा ज़्यादा महंगाई दर थी, थोक महंगाई दर, लेकिन अभी थोड़ी सी कम हुए, लेकिन फिर भी ये ज़्यादा ही माना जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व संस्कृत दिवस कब आयोजित होता है? आंसर होगा रक्षाबंधन पर ये आयोजित किया जाता है और 12 अगस्त को राखी का त्यौहार मनाया गया, उसी दिन ये संस्कृत दिवस आयोजित किया गया। ओके, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1969 में रक्षाबंधन यानी श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन विश्व संस्कृत दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी। उसके बाद से लगातार ये इस दिवस पर मनाया जाता है। ठीक है, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं और मेंबरशिप ले सकते हैं। और हाँ, आप ऐप जरूर डाउनलोड करें, उसके थ्रू मेंबरशिप के जरिए करंट अफेयर्स की शानदार तैयारी हो पाएगी आपकी। ठीक है, अब मिलते हैं कल ताज़ा तरीन करंट अफेयर्स के साथ लेटेस्ट।